Hello Friends, Welcome Back Friends, आज की वीडियो में हम लोग सिखेंगे किस तरह से कर्सिबलेटर लिखाने से पहले कर्सिबलेटर बच्चा को लिखाने से पहले कौन-कौन से स्ट्रोक है जो लिखने से बच्चा का हैंड पुरा फ्री हो जाएगा finger-pura free हो जाएगा cursive later लिखने के लिए सो चलिए मैं बताती हूँ कौन से stroke पहले सीखना चाहिए बच्चों को पहले कौन से stroke सिखाना चाहिए cursive later लिखने के लिए बच्चों को तो पहले सबसे पहले जब later सिखाने से पहले standing line उसके बाद slipping line slanting line इस तरह से बच्चों को सिखाया जाता है curve line ऐसे सिखाया जाता है यह सब stroke सिखने के बाद बच्चों को जब cursive later लिखाना होता है उससे पहले कौन से stroke सिखाया जाता है तो देखिए friends इस तरह से बच्चों को two line में यह stroke सिखाना है इसको बोलते हैं haircut stroke, haircut stroke, two line में लिखना है, बीच का जो two line है, यहाँ, two line में ये haircut stroke ऐसे खीचा जाता है, तो बच्चों को इस तरह से haircut stroke पहले सिखाना है, उसके बाद बच्चों को जैसे c बनाने small c, ऐसे small half curve two line में, आप इसको c भी बोल सकते हैं, या small half curve बोल सकते हैं, तो बच्चों को पहले ये सिखाना है, उसके बाद धीरे-धीरे दोनों को mix करके, जैसे small haircut stroke and small c को mix करके, बच्चों को धीरे-धीरे joint करके लेटर, joint करके ऐसे घुमाना सिखाना है, करसिप c, बच्चों को ऐसे बोलना है इसको, करसिप c बोल-बोल की लिखो, तो बच्चों को इस तरह, पहले धीरे-धीरे हाथ पकड़के, आप बच्चा का help करके, बच्चों का help करके आप ऐसे लिखा सकते हैं, फिर बच्चा धीरे-धीरे, खुद से लिखना सीख तो बच्चा को ये जो haircut stroke, small haircut stroke, ये जो half c है, इसको बहुत ज़्यादा practice करवाना है, उसके बाद ये जो cursive c है, उसको बहुत ज़्यादा practice करवाना है, बच्चा जितना ज़्यादा practice करेगा, उतना उसका hand free होगा, और वो cursive later खुद से लिख पाएगा, तो cursive c लिखाने के बाद, उसको cursive a लिखाना है, ऐसे करके इसको बच्चा को पहले हाथ पकड़के थोड़ा उसको बताना है, अगर बच्चा खुद से अपना दिमाग यूच करके लिख सकता है, तो लिख लेगा, लेकिन अगर नहीं लिख पा रहा है बच्चा, तो बच इस तरह से करसीब A लिखाना है, बहुत जादा से जादा बच्चा को प्राक्टिस करवाना है, इस तरह से लिखाना है, फिर उसके बाद करसीब A के बाद बच्चों को करसीब C लिखाना है, करसीब C, उसके बाद फिर से करसीब C लिखाना है, कर्सिब लेटर में पहले सबसे बच्चों को कर्सिब A सिखाना है उसके बद कर्सिब C क्योंकि बच्चा पहले से सीखा होता है स्टोक सीखा होता है इसलिए उसको C लिखने में हम लोग इसको इंटर्ड्यूस करेंगे कि बच्चा की ये C है तो बच्चों को यही बताना C है कर्सिब C उसको बोल बोल के लिखाना है कर्सिब C लिखाने के बाद बच्चा को कर्सिब O लिखाईए इस तरह से कर्सिब O लिखाईए बीच बीच में बच्चा को प्राक्टिस करवाईए stroke practice करवाईए जैसे कि ऐसे joint stroke practice करवाईए इससे बच्चा का hand पुरे free हो जाएगा pencil पकड़नी का उसका grip बनेगा finger में grip बनेगा इसलिए बच्चों को ये सब stroke जरूर करवाईए ऐसे two line में stroke करवाईए बच्चा आसानी से खेलती खेलती ये stroke कर पाएगा अगर मन नहीं भी लग रहा है तो उसका हाथ पकड़ के आप करवाईए थोड़ा थोड़ा जादा मत करवाईए इसके बाद करसिब O लिखने के बाद करसिब D लिखवाईए बच्चों को D लिखवाने से पहले बच्चा को ऐसे stroke practice करवाईए इस तरह से धीरे धीरे पहले बच्चा ऐसे टेड़ा मेड़ा लिखेगा बट धीरे धीरे उसका लेटर ऐसे stroke सुन्दर होते जाएगा इसमें कोई चिंता करनी की बात नहीं है धीरे धीरे बच्चा सीख जाएगा उसके बाद बच्चा को आप D लिखाएए इस तरह इस तरह बच्चा को D लिखाएए इससे बच्चा बहुत आसाने से लेटर सीख पाएगा मेरे पास ये एक बुक है जो मैं अपने बेटे को प्राक्टिस करवाती हूँ कर्सिब राइटिंग पाटे मेरे बेटा अभी चार साल का है तो ये सब अभी लिखना सीख गया है देखें कर्सिब राइटिंग मैंने पहले उसको ये सब स्ट्रोक सिखाया था ये हैर्पर स्ट्रोक उसके बाद ये कर्सिब सी और ये लाइनिंग है दी ये सब लिखाया था मैंने ये सब स्ट्रोक करवाना है तो बच्चों को इसी तरह स्ट्रोक सिखाने से सिखाने से बच्चा का हैंड पूरा फ्री हो जाएगा और बच्चा कर्सिब लेटर आसानी से लिख पाएगा इस तरह से बच्चों को बच्चों के लिए बुख लें और उन्हें करसी बलेटर क्राप्टिस करवाईए तो बच्चा आसानी से लेटर लिख पाएगा और कॉपी में भी लिखाईए फोर लाइन कॉपी में इस तरह से लिखवाईए so friends आज का वीडियो कैसा लगा comment करके बोलिएगा और ये वीडियो बहुत ही helpful है कर्सिवलेटर सीखने के लिए तो जादा से जादा अपने friends and relatives में share कीजिए और मेरे चाइनल को जिसने subscribe नहीं किया है मेरे चाइनल पर नए है प्लीज मेरे चाइनल को subscribe कर दीजिए वीडियो यहीं खतम करते हैं so bye bye